एक बहुत ही आसान सा टॉपिक जो था आपका डैवर्सीट इन लिविंग औरियानिजम कुछ लोगों को आसान लगा होगा कुछ लोगों को थोड़ा डिफिकर्ट लगा होगा डिपेंड करता है कौन कितना समझ पाया यहां पर हम नहीं डिसकस किया था कि जो classification का base है वो क्या है किस base पर classification किया जा रहा है फिर कौन से ऐसे characteristics हैं कौन से ऐसे features हैं जिनके base पर हमें classification करना है बढ़िया तरीके से यह पढ़ा हम लोगों ने फिर पढ़ा था classification और evolution से related की क्या सा इन दोनों में relation है biodiversity के बारे में समझा था mega diversity क्या है ये समझा था हम लोगोंने hierarchy समझे थी classification की किस प्रकार hierarchy किस प्रकार ये step by step बढ़ते जाएंगा आगे की और ठीक है जो लोगों relation की बात की थी evolution और biodiversity की जहां पर हमने discuss किया था कि जो आर रॉबर्ट विटेकर हैं जिन्होंने monera, protesta, fungi, planty, and animalia इनको जो है इतने groups बनाये थे इन्होंने division करके ठीक है features को देखते हुए क्या features लिए तो दुपसली structure था mode of source of nutrition था, body organization था ये सब चीज़ें थी फिर आगे हमने ये पढ़ा था कि who's ने टोडिस किया monera into archibacteria and eubacteria ठीक है तो ये सब चीज़े हम लोगोंने इससे पहले वाले session में discuss कर ले थी अगर आपने नहीं देखा वो डियो को देख लीजेगा आपको मिल जाएगी बहुत आसानी से वो वीडियो ठीक है तो आज जो डिसकस करेंगे वो monera, protesta, fungi, plantain, neemalia इनके बारे में discuss करेंगे इविन इसके बारे में कि आज इस chapter को पूरा finish कर देंगे आज मैं सोच रहा हूँ तो चाज़ें आपको discuss करते हैं सहसे पहले monera के feature के बारे में देखिए जो monera है इसमें आपको सिर्फ इतनी चीज़े जाननी है आप अगर notes बनाना चाहते हैं तो notes बना लीडिए monera में क्या है कि monera organism do not have defined nucleus or organelles यानि कि जो आपके monera होते हैं इनमें defined nucleus or organelles नहीं होते हैं पहला point आप इसको note down कर सकते हैं second no multicellular body design यानि इनके अंदर कोई multicellular body design नहीं होता है यानि कि singly cell मिलेंगे आपको ये इधर autotrophic और heterotrophic या तो ये swim खाना मना लेंगे ये तो फिर किसी अगले बंदे पर depend करेंगे जिसा आप heterotrophic mode of nutrition बोलते हो some organisms have cell walls while some not यानि किसी के पास कुछ organisms ऐसे पाए जाएंगे monira के अंदर जिनके पास cell walls पाए जाएंगी और कुछ organism ऐसे होंगे जिनके पास cell walls absent होगी तो I hope आपको ये point clear है monira के अंदर next चलें तो protista के बारें पढ़ते हैं तो protista के अंदर आपको मिलता है Unicellular Eukerotic Organism क्या मिलता है Unicellular यानि कि एक कोसी Eukerotic Organism मिलता है for locomotion यानि कि अगर Unicellular है तो इसके अंदर ये locomotion भी करता है जो जो protista के अंदर जो organisms आएंगे Eukerotic वो locomotion भी सो करेंगे और जो locomotion होगा वो with the help of celio or whip होगा ये किस तरह का structure होता है यानि कि जैसे flagella होता है जो उसी को आप बोलते हैं celio or whip ठीक है hair leg structure होते हैं ये और इनहीं कि तरू क्या करता है ये locomotion कर पाता है Eukerotic Organism अगर पुछा जाएंगे इनका nutrition का mood क्या है यदि आप joined नहीं है तो telegram group का आपको मिल जाएगा नीचे link उस पर join जाएगा और इनकी photos send करिएगा इनके photos के उपर नाम लिखेगा और send करिएगा कि इनके pictures telegram पर तो इससे क्या होगा कि आपको भी पता चलेगा कि basically ये चीज़ें हैं क्या और आपके पास एक थोड़ा सा sincerity आ जाएगी दूसरी बात जाएगा अपनों चलते हैं फंजाए के पर देखें हम लोगोंने मोनेरा पढ़ लिया प्रोटिस्टा पढ़ लिया ठीक है इनको आपनों डाउन कर सकते हैं यदि आपको दुबारा सुनने तो दुबारा सुन लिजेगा इस चीज़ें आपको clear होती हैंगी नेक्स चलें तो फंजाए के बारे में तो फंजाए कैसा होता है हेटरोट्रोफिक युकेरोटिक और्गानिजम है nutrition अगर पूशा जाए फंजाए का तो सेपरोफेटिक होते हैं क्योंकि ये dead जो decaying organic materials होते हैं उसको as a food ये consume करते हैं नेक्स चलें तो लाइकेंस के बारे में तो some fungi live in the symbiotic relationship with cyanobacteria और जो ऐसे fungi जो symbiotic relationship बना कर रखते हैं cyanobacteria के साथ उन्हीं को हम lichens बोलते हैं तो lichens कुछ नहीं है बेसिकली दियार fungi बड़ ऐसे fungi जो symbiotic relationship में रहते हैं उन्हीं को आप बोलते हो lichens इनका जो algal part होता है वो क्या करता है provide food करता है यानि कि food को provide करता है और जो fungal part है that provides minerals and substrate तो यह जो आपका fungal part है वो क्या करेगा provide यह minerals and substratum को provide करता है और जो algal part है that is for food तो आप यह point आपको clear होने चीए next आपका planty तो planty क्या है plant है इसके अंदर plant तो होंगे यानि कि plant है तो number of cells ज़ादा होंगी तो multicellular you carry out cell walls भी होती है nutrition देखें तो autotrops होगा क्योंकि chlorophylls के अंदर present होता है और photosynthesis तो यह खोद अपना food prepare करते हैं कौन plants तो आपको यह चीज़ clear है emilia में चले तो यह भी multicellular you carry out होट होगी क्योंकि इनके पास विसल्स होती है और nutrition देखा जाए तो basically heterotrops होता है इनके अंदर अब देखें जो kingdom plant है आपका इसके अंदर इनको further और classify किया गया है plant kingdom को कैसे किया गया है तो थेलोफाइटा ब्राइओफाइटा फिर ब्राइओफाइटा से इधर त्रेड़फाइटा फिर त्रेड़फाइटा जिम्नोस्परम और तो सब्सक्राइब डिसकस करते हैं थेलोफाइटा के बारे में जिसे आप algae भी कहते हो तो plants that do not have a well differentiated body design fall in this group यानि कि जिनके पास well differentiated body design नहीं है यानि कि ऐसे plants जिनको आप ये नहीं बता सकते हो कि इनकी roots कहाँ है इनकी stem कैसी है ठीक है well differentiated नहीं है तो उनी को आप जो है इस group में रखते हो कि इसमें थेलोफाइटा अब algae का क्या है roots कहाँ stem कहाँ है और bud कहाँ है बता थोड़ी सकते हो बहुत ही undifferentiated होता है बहुत ही inconspicuous होता है यानि कि आप protection होता है ना तो inconspicuous है तो इसका मतलब आप इसको clearly नहीं judge कर सकते हो तो थेलोफाइटा के अंदर रखोगे आप ऐसे plants को the plants in this group are commonly called algae तो ऐसे plants जो इस group में होंगे उन्यों को आप algae बोलोगे these plants are predominantly aquatic अगर अच्छा अगर यह जो है well undifferentiated well differentiated है यानि कि अगर थेलोफाइटा के अंदर कोई plant है तो basically हों कैसे होंगे aquatic होंगे क्योंकि predominantly aquatic होता है आपका algae example जैसे आप इसके spire हो गायरा हो गया yulothrix हो गया cladophora हो गया कोरा हो गया तो यह सचीज़ आपको या दखना है में लिए इसमें आप spire हो करो और yulothrix से याद रख लो इतना बहुत है next चलें ब्राइओफाइटा के पास तो यह ऐसे amphibians है plant kingdom के क्या है these are called the amphibians of plant kingdom यानि plant kingdom के amphibians कहलाते हैं ब्राइओफाइटा the plant body is commonly differentiated to form stem and leaf life structures यानि इसमें आपको body कैसे मिलेगी differentiated मिलेगी to form leaf and stem यानि कि आप इसमें stem और leaf kid like के जैसे structure आप मिलेगा इसमें और आप उसको judge कर सकते हैं कि stem or leaf like कुछ something structure है तो इस तरके के जो plants होंगे आप ब्राइटा में रख होगे however there is no specialized tissue for the conduction of water and other substances from one part of plant body to another हाला कि इसमें कोई specialized tissue नहीं होते हैं जो water का transportation है उसके लिए एक पार्ट से दूसरी part of body को फशाने के लिए ठीक है क्या water को तो यह थोड़ा सब यहां पर mark करने वाला point है कि ब्राइटा के पास कोई स्वाइस टिश्यू नहीं होते हैं for the conduction of water इसके example है जैसे कि आपके moss हो गया फिनेरिया और यह मरकेंटिया हो गया ठीक है यह सब example आपको यादए क्वाइटा के अंदर नेक्स चलिए तो trade of fire क्या होता है the plant body is differentiated into root system and leaves यहां पर आपको differentiated body मिले गी root से मिलेंगे system भी मिलेगा leaf से मिलेगा और इससे sliced tissue भी होती है for the conduction of water and other substance from one part of plant body to another यानि कि फुली डबलोट प्लांट आपको यहां पर मिल जाएगा इसके एक्जामपल है तो आप इनको क्या करेंगे इनके पिक्स आप फाइंड करिए गूगल से और टेलेगराम गुरुप में मुझे इसको सेंड कीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम पर सेंड कर दीजिएगा ठीक है उससे आप पनेट हो सकते हैं इस्टाग्राम और टेलेगराम पर उसका मैं आपको लिंक प्रोइड कर दूगा अब थोड़ा सब बेसिकली यहां पर एक स्पोर्स क्या होते हैं अब आपको समझ में आया होगा क्या होते हैं इस्पोर्स बहुत ही आसान सब्सक्राइब बोलो कि अगर पूछे कोई वार्ट इस्पोर्स तो बताओ कि नेकेड इंब्रियोस आर काल्ड इस्पोर्स क्या होता है कि इनके जो रिपर्ट की ओर्गन्स ह सकते हैं आप बताने सकते हैं कि basically counts apart है counts apart नहीं है मतलब clearly आपको यहां दिखता नहीं है अब protect शुरूप से जो है reproductive organs इसमें आपको दिखते हैं इसलिए इसको आप क्रेक्टोगेमी भी बोल देते हो या फिर hidden reproductive organ बोल देते हो ठीक है अब वहीं अगर हम लोग बात करें differentiated reproductive tissues की तो जिनमें seeds होते हैं और जिनमें seeds होते हैं यहीं को हम phanerogenes भी बोलते हैं तो अगर पूचा जाएगा what are phanerogenes तो आप बताओगे कि the plants with well differentiated reproductive tissue that ultimately make seeds are called phanerogenes और जो seeds हैं यहीं पूचा जाएग किसका example या को कौन सा features को करती हैं तो are the result of reproductive process किसका result होते हैं reproductive process का result होते हैं seed इनके अदर embryo होता है जिसमें आपको stored food मिल लाएगा initial growth के लिए जो food है वो nutrition provide करता है embryo को during germination तो this is how you come to know about sports and phanerogenes अब नों discuss करेंगे gymnosperms क्या होते हैं basically तो the plant of this group be a naked seed यानि के naked seed होता इस तरह के plants के पास and usually यह आपको perennial, evergreen and woody plants में जाएगा जाएगा यह category points and deodor जो है example angiosperm के अंदर आते हैं यह ठीक है next चलिए तो angiosperm the word is made from two greek word angio means covered and sperma means seed यानि कि जिनके अंतर आपको covered seed मिलेगा they are under the angiosperm उनहीं को आप बोलो के angiosperm plants है वो और ऐसे यह जो seeds है develop करते हैं in an organ which is modified to become fruit यानि कि जो आपका seed है वो एक organ के अंदर develop होता है और जो further वो जो organ है वो develop हो जाता है क्या fruit में ठीक है तो fruit के अंदर आपको seed मिल लाता है और these are also called the flowering plants और यह angiosperm flowering plants नहीं होंगे क्योंकि इनके अंदर seed formation तो हो ही रहा है तो जब flower बनेगा तो seed उसके अंदर तो जाहिर सी बातर रहेगा और जो plant embryos and seeds have structure called cotridans यानि कि क्या होता है cotridans तो cotridans are the seed leaves यानि seed के जो part होते हैं जो leaves होते हैं when you cut cotridans बोलते हो because in many instances they emerge and become green when seeds germinate क्या होता है कभी कभी आप देखते हो कि जब परसात के मुस्ता में आपने देखा हो कभी कि आपने अदर mango खाया है और इसके seed को यादि आप कहीं थो कर देते हो रैंडमली कहीं पर भी तो basically क्या होता है धीरे से उसमें से green color का part प्लिम्यूल बाहर निकलता है और धीरे से जो है उसमें एक दो leaves आती हैं बहुत ही tender leaves आती है तो वही क्या है जो seed leaves है वही से निकलता है वह प्लिम्यूल तो basically वही cotridans दो cotridans के through निकलता है तो निकलता है तो एक जिसमें बीच पाया जाएगा एक सीड लिप पाया जाएगा उसी को आप मोनो काट्रिदन बोलोगे और डाइक को उतता है जब सीड से आफ टो काट्रिदन होंगे तो डाइक कार्ट कहलाएगा वो ठीक है तो आई वोप आपको यह चीज के लिए रहा है यह था आपका किंग्डम प्लांटी जिसके अंदर आपने यह सारी चीजें पढ़ें कौन कौन सी पढ़ें तो आपने पढ़ा थैलोफाइटा, ब्राइओफाइटा, टेरडोफाइटा और फिर इसके बाद आपने पढ़ा यह होगी आपका प्लांटी, आप चलते हैं हम लोग, क्लासिफिकेशन ओफ किंग्डम अनिमलिया के ओपर, देखिए जो आपका किंग्डम अनिमलिया है, फर्दर इस हो डिवाइट किया गया है कई फाइलम में, इच फाइलम के पास एक क्लास है, सबक्लास है, और है, फैम होगी और है बना होगा, यानि कि किने फोस हैं होगी इनके बडी में होल्स ntर अब मिलेंगे, आपको audio के अदर पूरे बाडी में है and these들 to canal system that helps in circulating water throughout the body to bring in food and oxygen और यही जो pores है यही की मदद से क्या करते हैं यह जो organisms है यह water को circulate करते हैं throughout the body and food and oxygen की जो supply है उसको fulfill कर पाते हैं इनमस are covered with the hard outside layer or the skeleton which comprises of speculose or carbonate silica वही जो मैं आपको बताया है कि इसके जो outer body layer होगी वो covered होगी skeleton से या फिर calcium carbonate की लिए और से silica से they have very minimal differentiation and division into tissues बहुत ही minimal differentiation होता है इसके अंदर आप इनमें जज नहीं कर सकती है कि इसका part कौन सा क्या है देखकर वही बात है इन कौन स्पिकास है और division into tissues ज्यादा नहीं है इसमें एक्जांपल जैसे कि sponges हो गया यह इस एक्जांपल किसमें आ गया पौरी फेरा के अंदर आ गया silentrator में चले है तो aquatic animals को आप silentrator में रख सकते हो ठीक है there is a cavity in the body hence the name silentrate column means cavity इनके body के अंदर एक cavity होती है इसलिए silentrator के अंदर इसको रखा जाता है हम ही इसका रखा गया है और body is made up of two layers of cells दो layers की जो है body इनकी बनी होती है तो एक्जांपल है जैसे कि hydra and jellyfish तो दो layers of cells से बनी होती है इनकी body platy elements पे आ जाते हैं तो the body is bilaterally symmetrical तो यानि इससे पहली बार तो इनकी जो body होगी वह symmetrical होगी meaning that the left and right halves of the body have same design यानि कि symmetrical का मतलब यह हुआ कि जो left and right body part है दोनों को अगर differentiate कर दो आप तो दोनों में same design आपको मिलेगा उसी को आप बोलते हो bilaterally symmetrical there are three types of cells from which differentiated tissues can made which is why such animals are called triploblastic तीन तरह के tissues या तीन तरह के layers पाजाती है इनमें cells की इसलिए आप इसको differentiate भी कर सकते हो इसलिए इनको triploblastic ही बोलते है क्योंकि three layers of cells इनमें मिलती है आपको there is no true internal body cavity or the column in which well developed organs are accommodated कोई true internal body cavity ही होती है जिसमें कि आपका organs इसमें accommodate हो सके ठीक है the body is flattened and dorsi ventrally meaning from top to bottom which is why these animals are called flatworms क्या होता है इनकी जो body होती हो flattened होती है dorsi ventrally पीशे की तरह ऐसे के top to bottom देखा जाए तो इसलिए इनको flatworms भी बोलते हैं क्या बोलते हैं flatworms बोलते हैं they are either free living और parasitic या तो free living होंगे या तो फिर parasitic होंगे flatworms मतलब थोड़ा सा top to bottom क्या होते हैं flat end होते हैं dorsi ventrally मतलब tape जैसा होता है न आपका चिपकाने वालो ऐसी तरकाल दीखेंगे आपको कुछ structure में plan area और जो lever fluk हैं आपने देखा होगा इनको सर्च करिएगा आपको पता लग जाएगा इस structure इनका कैसा है आप पड़ते हैं nematode के बारे में nematodes क्या है तो body is bilaterally symmetrical and triple blastic वही जो आपको मिलेगा इसके अंदर platy elements में वही चीज आपको nematode में मिलेगा त्योंकि वै आपको इसमें pseudo जो कॉलम है वह इसमें present रहेगा यानि कि body cavity होगी लेकिन exactly नहीं होगी false होगी यह pseudo होगी दिज़े वरी फैमिलियर आज परसेटिक वांस कॉजिंग डिसीज फैक्या है परसेटिक मिलेंगे आपको इस अच आपको इस अच आपको इस वांस कॉजिंग एले सेरिया है ठीक है किसके एक्जामपल है नेमा तोटके नेक्स चलें तो एनलीडा यह भी क्या होंगे बाइलिटरली सेमेट्रिकल हैं टेप्रोब्लास्टिक हैं body cavity के अंदर प्रेजेंट होगी अब बाडी इनकी जो है ring-like segments में divided होगी इसलिए आप इसको एनलीडा बूलते ह आर्थफांस और लीक इसके एक्जामपल हो जाएंगे और्थपोडा में चले हो तो largest group of animals में आपके और्थपोडा इनकी बाडी जो है bilaterally symmetrical होगी segmented होगी open circulatory system होगा so the blood does not flow in the well-defined blood cells so open circulatory system में इसलिए blood जो है वो इतना well-defined तरीके से flow नहीं करता है blood vessels में और they have jointed legs word orthopod means jointed legs और इनके पास क्याते हैं jointed legs होते हैं इनकी इसलिए आप इसको orthopodal में रखते हो एक्जामपल जैसे कि ants हो गया cockroach हो गया grass ओपर हो गया scorpions हो गया तो इसाब orthopodal में आप इनको रख सकते हो mollusca के पढ़ते हैं तो क्या है bellatorical symmetry मिलेगा आपको यह भी reduced column cavity होगी इसके अंदर भी नहीं मिलेगा आपको soft body covered होगी with hard cell made of calcium carbonate body अंदर soft होगी लेकिन जो calcium carbonate है उससे इनकी body covered होगी जैसे कि घूंगा इसनल्स हो गया muscles हो गया ठीक है यह सब आपको mollusca के अंदर बिल जाएंगे echino dermata के बारे हम पढ़ते हैं तो in Greek echino means hedgehog hedgehog बोलते हो इसको echino को ठीक है and derma means skin these are spiny skinned organisms यानि कि इसके अंदर जो आपको मिलेगी spiny मिलेगी skinned organism होगे exclusively free living marine animals होते हैं यह triple plastic animals है इनके अंदर column मिलेगा आपको यानि कि body cavity मिलेगी they have a peculiar water driven tube system that used for moving around इनके अंदर peculiar water driven tube system मिलता है जो कि इनको move कराने के लिए helpful होता है skeleton made of calcium carbonate इनका skeleton है वो calcium carbonate से बना रहेगा इसके जो examples हैं starfish और sea organs होगे हैं यह आपके echino dermata मिलेंगे यानि के अंदर आपको starfish और sea organs है इनमें आपको peculiar water driven tube system मिल लाता है और इसी के अंदर आपको spiny skinned organism मिलता है यानि के spiny type का आपको इसमें इस structure दिखेगा starfish और arcans में proto-cord data क्या होता है तो इनमेल्स आपको आपको एक long rod like support structure मिलेगा जो basically क्या करेगा animal को separate कर रहा होगा nervous tissues को गट से यानि कि nervous tissue और गट को separate करने का जो एक जलिया है वो notocord है और यह क्या करता है it provides a place for the muscles to attach for the case of movement यहनि कि यह muscles को एक support provide करता है प्लेस प्राइट करता है जिससे कि वो muscles उसमें attach हुजा है notocord में और movement हो पा है ठीक है तो the notocord is a long leg structure, a cord string that runs along the back of animal separating the nervous system from the gut it provides a place for muscles to attach for ease of the movement समझगा है पापलो examples इनके जैसे आप देख लिजे बैलाओं गोलस हो गया ठीक है hardy mirada हो गया, amphixus हो गया, amphioxus तो यह सब क्या examples है प्रोटो-cord data के तो आप आपको समझे नहीं या हुआ हुआ आप देखिए core data मतलब अब यहाँ आपको थोड़ा सा bones मिलने लगी थे प्रोटो-cord data में इसलिए यहाँ पर core data लगा हुआ है अब आपको मिल जाते हैं थोड़ा सा double-up जो है vertebrates ठीक है vertebrates मिल जाते हैं तो इसमें क्या होता है कि these animals have a true vertebral column and internal skeleton along with completely different distribution of muscles attachments points to be used for the movement and the vertebrates are bilaterally symmetrical, triploblastic, psilomic and segmented with complex differentiation of body tissue and organs all the coordinates possess the following features यानि क्या आप करें कि इसमें आपको vertebral column और internal skeleton वो fully developed मिलेगा आपको इसमें और इनकी muscles जो होंगी वो well defined तरीके से distribute होंगी जिससे कि जो points हैं जो attachment points हैं वो इतने बहतरीन तरीके से जोड़े होंगे एक दूसरे से कि movement यह लगबग सभी direction में कर पाएंगे आसानी से और जो vertebrates हैं और फीचर्स यह हैं कि क्या हैं बाले टर्गली symmetrical हैं triple plastic होंगे सिलो में cavity में पाई जाएगे segmented होंगे ठीक है इस सारी चीचें जो पहले मिली थी आपको वो सारे यहां पर मिलेंगे ठीक है इनके अंदर जो features हैं जो vertebrates के अंदर आएंगे जैसे के नोटो कोड डॉसल नर्फ कोड ट्रफलो ब्लास्टिक प्रडिगल पाउचेज सीलो में यह सब आपको इसके अंदर मिल लाएगा किसके अंदर वर्टी ब्रेट के अंदर अब वर्टी ब्रेट को कुछ विश्ट फाइफ लासस में डिवाइड किया है वनके बारे मैं पढ़ देते हैं किया हैं तो बोडी पाइसस पढ़ देते हैं तो बोडी स्के होती है fins होती है इनके पास tail होती है यह swim करने के लिए skin जो है scale से covered रहती है skeleton can be made of bone और cartilage यह bone यह cartilage से बनी होती है इनकी skeleton और gills के तुरू यह oxygen लेते है cold blooded animals है two-chambered heart इन में होते हैं example जैसे के fist like rohu tuna shark यह सब Pisces के अंदर आते हैं next amphibia तो they are adapted to live both और land and water दोनों में रहते हैं यह land and water में इसलिए इनका नाम होता है amphibia respiration यह अपना gills और lungs दोनों के माध्यम से कर सकते हैं जो भी इनके पास present होगा three-chambered heart होता है amphibia में example जैसे कि frog, toad और salamander ठीक है तो इनके अंदर three-chambered heart मिलता है reptilian these are the crawling animals skin is rough and modified with extreme and extreme temperature the heart is three-chambered, three-chambered heart होता है while four-chambered in crocodile crocodile में आपको चार-chambered का जो है दिल मिलेगा core-blooded animals है जैसे कि lizard होगा है turtles होगा है snakes होगा है ठीक कि यह सब किसके अंदर आते है reptilian के अंदर आते है apes क्या होते हैं तो body is caught with the feathers and floor limbs are modified for flying यानि की feathers and floor limbs आपको मिल जाएंगे इनकी body में जो की flying के लिए modified होते है बने होते है और breathing through lungs, warm blood animals के लाएंगे यह आपकी apes और four-chambered head मिलेगा आपको जैसे कि sparrow, eagle, crow, parrot यह सब आपके example मिलाएंगे apes में लास्ट आपका जो है vertebrate के अंदर वो है mammalia, तो mammary glands are present which produces milk to nurture young ones यानि की जो उनके young ones है उनको nurture करने के लिए इनके पास mammary glands होता है जिससे produce होता है milk इनी के तुरू उनको nutrition मिलता है at very initial state इसके जो होती है वो covered होती है इनकी with hairs and sweat glands and sebaceous glands है ठीक है warm blood animals है four chambered heart आपको मिलेगा इसमें most animals are viviparous यानि की जो young ones को birth दे सकते है उनकी आप viviparous बोलते हो है and some are oviparous यानि की जो x produce करते है फिर उसके बाद young ones उसमें से hatch होकर निकलते है तो उनको आप oviparous बोलते हो viviparous जो directly young ones को birth करते है तो example जाएंगे mammalia के अंदर जैसे कि man हो गया horse हो गया kangaroo हो गया lion हो गया तो यह सब mammalia के अंदर आप इनको categorize करोगे next अब देखिए कुछ important जो method है कि आप scientific name कैसे लिखते हो वो आप जान लीजे क्योंकि यह बहुत important है इसके basis पर भी आपको marks मिल लाते हैं ठीक है अब जो आपका जो genus है the name of genus begins with a capital letter यानि कि जो genus किसी भी जो organism का जो genus होगा उसको अब हमें से capital letter में start करोगे ठीक है the name of genus begins with capital letter यानि कि genus अगर यह कोई नाम है तो इसका जो पहला जो letter होगा वो capital letter होगा ठीक है the name of species begins with a small letter अगर species का नाम लिख रहा हो तो small letter से सुरुआत करोगे and when printed the scientific name is given in italics अगर print कर रहा हो आप scientific name तो उसको italic form में print करोगे लिखोगे and when written by the hand genus name and the species name have to be underlined separately और जो genus और जो species अगर आप उसको लिख रहा हो कॉंपी में तो दोनों को आप underline करेंगे separately तो आपको यह चीज़ें clear है कहीं कोई doubt नहीं है इसके अंदर और यह मैंने आपको लगभग जो है पूरा chapter खतम करा दिया है लगभग क्या पूरा ही definitely covered हो गया है कहीं कोई आपको doubt नहीं होना चाहिए अगर आपको कोई doubt है तो आप मुझे comment section में बता सकते हो या फिर मेरे जो आप social handles है वहाँ पर आप मुझे message का सकते हो without any hesitation मैं आपके doubt बिल्कुल वहाँ पर clear करूँगा ठीक है तो इसको आप मेरे क्याल से आप इसके notes बना लें दी अपने copy में तो आपके लिए ज्यादा beneficial होगा क्योंकि फिर आप उसको भूलेंगे नहीं क्योंकि बहुत ही attractive और बहुत ही simple and crisp यहाँ पर note आपको मिल लाएंगे तो कि बुक में आप पढ़ोगे तो आपको वहाँ पर मिलत हो जाएंगे समझ सक इसके बाद आप बुक अगर पढ़ लोगे तो समझ लिजए कि आपका concept एक दम clear हो जाएगा कि basically कौन से kingdom में क्या चीज है और किस तरीके से उनको divide किया गया है किस features के base पर तो आपके चीज के लिए और वीडियो को like करना बिल्कुल ना भूले अपने दोस्तों के साथ share करिए जो आपके साथ जुड़े हुए हैं जो भी आपके field से related हैं और को भी क्या रही हो तो उसको पूंचे जरूर थैंक्यू गाइस जय हैं जय वारत